हलो एवरिवान स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल एकसाम अकेडमी पर जहां हम आप सभी तक भारत के डिफरेंड डिफरेंड यूनिवर्सिटी से आए हुए टीचिंग और नॉन टीचिंग पोश्ट पर जो भी रिक्रिमेंट निकल कर आता है उसका इंफार्मिशन हम आप लोगों तक समय समय पर पहुचाने का प्रियास करते रहते हैं आज हम इस वीडियो में बात करेंगे भारत के तीन यूनिवर्सिटी जहां से असिस्टन प्रोफेशर असोसेट प्रोफेशर और प्रोफेशर के लिए रिक्रिमे करेंगे यहां पर रेगुलर सीट्स पर भी पोश्ट मांगे गए हैं और कांट्रेक्ट पेसिस भी पोश्ट निकल कर आया हुआ है जिसके उपर हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं तो वीडियो में लाच तक बने रहे हैं जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को कर ले ताकि इस तरीके का जो भी इंफार्मिशन हम आप लोगों तक पहुचाने का प्रयास करते हैं आप तक समय पर पहुचता रहे हैं यहां पर जो हमारा पहला यूनिवर्सटी है वो स्री गुरू ग्रंत साहिब वर्ड यूनिवर्सटी है जो की पंजाब में स्टैबलि इससे पहले आप लोगों को अपना फार्म अप्लाई कर लेना है वरना इसका लाश डेट निकल जाएगा फार्म अप्लाई करने के लिए आप लोगों को इनके ऑफिशल बैफसाइट www.sggsewu.adu.in पर लॉगिन करना होगा और उसके बाद आपके सामने इसका अफिशल यह फार्म अप्लाई कर सकते हैं साथ सीटों पर रिक्रिमेंट मांगे गए हैं बाटनी में बाटनी एन इन्वार्मेंटल साइंस में यहाँ पर पोश्ट निकल कर आया है दो सीटों पर रिक्रिमेंट मांगे गए हैं कमिश्ट्री में यहाँ पर दो सीटे हैं मैथमेटिक् असिष्टन प्रोफेशर के लिए 3 सीटे हैं, Commerce में यहाँ पर 5 सीटे हैं, Education में 9 सीटे हैं, वहीं Physical Education में असिष्टन प्रोफेशर के लिए 11 सीटे हैं, Bio Technology में 2 सीटे हैं, Computer Science में यहाँ पर 9 सीटे पर Application मांगे जा रहे हैं, Food Processing अचोंग टेक्नोलाजी में असिष्टन प्रोफे सीटे हैं University School of Law में साथ सीटे हैं Physiotherapy में एक सीट है Music में दो सीट है History में यहाँ पर Assistant Professor के लिए तीन सीट है Political Science में दो सीट है Sociology में यहाँ पर दो सीट है Assistant Professor के लिए कुल यहाँ पर 20 Department से Recrement निकल कर आया हुआ है जहाँ पर आप Assistant Professor का Farm अपलाई कर सकते हैं हमारा जो अगला Recrement निकल कर आया हुआ है वो भारती सूचना प्रायोगी की संस्थान रायचूर से निकल कर आया हुआ है जिसे टिपल आईटी रायचूर के नाम से भी जाना जाता है हैदराबाद का कैंपस है जहां से Recrement मांगे गए हैं और यहां टोटल 9 वैकेंसिया निकल कर आई हुई है जिसमें आप लोग Regular Seats पर Farm अपलाई कर सकते हैं यहां Assistant Professor Grade 1 का भी पोस्ट है और Assistant Professor Grade 2 दोनों के लिए पोस्ट मांगे गए हैं Grade 1 के पोस्ट में Academic Pay Label 12 की सैलरी रखी गई है यहां 3 years का पोस्ट PhD experience मांगे गए हैं वहीं Assistant Professor Grade 2 के लिए Academic Pay Label 11 और 10 का रखा गया है और यहां पर 1 years का पोस्ट PhD experience मांगे गए हैं जो Subjects है जहां से Application मांगा गया है उसमें Computer Science and Engineering से पोस्ट निकल कर आया हुआ है Artificial Intelligence and Data Science से पोस्ट मांगा जा रहा है Mathematics and Computing से पोस्ट मांगे जा रहे हैं आप देख सकते हैं कुछ इस्पलाइजेशन भी यहां पर मेंसन है तो आप लोगों का जो भी Masters में इस्पलाइजेशन है उसके अकार्डिंग आप यहां से फार्म अपलाई कर सकते हैं हमारा जो अगला रिक्रुमेंट निकल कर आया हुआ है डाक्टर हरी सिंग गौर विश्विद्याले से निकल कर आया हुआ है मद्ध परदेश की एक Central University है जहां से रिक्रुमेंट मांगे जा रहे हैं इसे University को NAC ने A Plus का Grade दिया हुआ है Notification Hindi और English दोनों में Release किया गया है इसका Last Date जो है इसे Extended किया गया है और 24 June तक बढ़ा दिया गया है पहले 2 February 2024 इसका Last Date था लेकिन इसे April के महिने में एक नया Notification रिलीज किया गया जिसके तहत इसका Last Date है उसे June तक बढ़ा दिया गया है Hot Copy जो Receiving का है वो 30 June तक आप कर सकते हैं तो 24 June तक Farm Apply करने का Last Date है और 30 June यहाँ पर Hot Copy Receiving का Date दिया गया है यहाँ पर Regular Seats पर Requirement निकल कर आया हुआ है तकरीवन 88 पोश्ट है जिसमें आपको Academic Payable 57,700 से 1,82,400 की सेलरी आपको प्रवाइड कराए जाएगी Assistant Professor के लिए यहाँ पर School of Art and Information Technology में Library and Information Science और Fine Art and Performing Arts से पोश्ट मांगे जा रहे हैं Social School of Humanities and Social Science में यहाँ पर Asian Indian History, Culture and Archeology, Economics, Philosophy Psychology, Political Science, Public Administration, Sociology and Social Work से पोश्ट मांगे जा रहे हैं वहीं School of Language में यहाँ पर English and Other European Language से पोश्ट मांगा गया है और Hindi के लिए यहाँ पर पोश्ट मांगा गया है School of Applied Science में यहाँ Anthropology, Criminology, Forensic Science और General and Applied Geography से रिक्रुमेंट मांगे जा रहे हैं वहीं School of Engineering and Technology में यहाँ पर Applied Geology से पोश्ट मांगा गया है Pharmaceutical Science से पोश्ट मांगा गया है School of Biological Science में यहाँ पर Botany, Biotechnology और Bio, Microbiology से पोश्ट मांगे गया है साथ यह साथ Geology से भी पोश्ट निकल कर आया हुआ है Computer Science and Application से पोश्ट मांगे गया है Mathematical and Static से पोश्ट मांगे गया है Physics से पोश्ट मांगे गया है Business Management से पोश्ट मांगे गया है Law, Yogic Science, Adult Education, Lifelong Learning Education Education, Chemistry, Center for Studies on Ideal Studies on Knowledge में यहाँ पर पोश्ट मांगे गया है कुल 88 सीटों पर रिक्रिमेंट मांगा गया है जिसे अपलाई करने के लिए आप लोग अगर General, OBC और EWS कंडिडेट हैं तो 1000 रुपए अप्लिकेशन फीज है SCST, PWD और Women कंडिडेट के लिए यहाँ पर 500 रुपए अप्लिकेशन फीज रखे गये हैं तो गाइस अगर आप इंटरिस्टेड हैं इसे इन तीनों यूनिवर्सिटियों से फार्म अपलाई करने के लिए तो गाइस हम अपने यूटूब चैनल के माध्याँ से इस तरीके की information आप लोगों तक पहुचाने का प्रयास करते रहते हैं अगर आप लोगों को भी इस तरीके की information की अगर आप लोग भी इस तरीके का information पाना चाते हैं तो हमारे यूटूब चैनल को जरूर से subscribe करें मिलते हैं एक नए वीडियो में नए information के साथ तब तक लिए thank you so much